जय हिंद, जय झारखंड। आज के इस नए वीडियो में फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में कुछ एक अलग टॉपिक पे, एक अलग विषय पर, जैसा कि आप लोग को पता होगा कि Jharkhand Navnirman का मकसद भी यही है कि मैं अलग अलग टॉपिक को ला करके आप लोगों के बीच परोसने का प्रयास करूंगा और एक समाज में एक अलग मैसेज देने का प्रयास करूंगा। इसी क्रम में आज हमारे साथ संस्कार स्कूल एसोसिएशन के जिला सचिव श्री दिनेश साहू जी हैं।
प्राइवेट विद्यालय के प्रबंधक।
सबसे पहले हम अपने चैनल में दिनेश साहू जी का स्वागत करते हैं। इनके विद्यालय में 14 फरवरी को एक कार्यक्रम होना है।
बहुत बहुत धन्यवाद आप।
कार्यक्रम का नाम है मातृ पितृ पूजन दिवस। तो इसी को लेकर के एक कुछ जानकारी, कुछ संदेश आप लोगों को देना चाहेंगे।
धन्यवाद पहले आपके चैनल को, आपके व्यूअर्स को और आपको भी बहुत बहुत बधाई कि एक ऐसे समय में आपने इस बात को अपने प्लेटफॉर्म के माध्यम से रखने का काम किया, जब पूरे झारखंड में अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता को बचाने को लेकर के एक मुहिम चल रहा है। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है, युगों युगों से हमारे समाज में, हमारे देश में इसका मुहिम लगातार अनवरत चलता आ रहा है। और इसी बीच जो पाश्चात्य सभ्यता का जो अतिक्रमण हमारी संस्कृति पर जो दिखने लगा है, उसको रोकने के उद्देश्य से और अपनी संस्कृति को जीवंत बनाए रखने के लिए अपनी शिक्षा व्यवस्था के साथ साथ हमें अपनी गतिविधियों में उसको कैसे समाहित कर सकते हैं, उसका एक छोटा सा प्रयास हमारा विद्यालय जो एक सुदूर ग्रामीण इलाका में संचालित है, वहाँ एक प्रयास किया जा रहा है। आप जानते होंगे कि हर वर्ष 14 फरवरी को पूरी दुनिया वैलेंटाइन डे के दिन मनाया जाता है, परंतु उसका जो वास्तविक मकसद था, लोग उसको कहीं न कहीं गौण करके उसे प्रेमी और प्रेमिका के बीच का जो एक फुहड़पन है, प्रपोज करने की जो प्रवृत्ति है, उसको लोग दिखा देते हैं। वास्तव में अगर देखिए तो अपने पेरेंट्स के प्रति, माता पिता के प्रति बच्चों की क्या जवाबदेही है, अभिभावक किस तरह का त्याग करते हैं अपने बच्चों के लिए, उसको याद करने का दिन के रूप में हम लोग उसको ले सकते हैं। और अगर ऐसा हम लोग करने लगे तो शायद जो आज हम एक कुछ दशकों से सुन रहे हैं, ओल्ड एज होम एक शब्द आया है नए फैशन के दौर में, और वो शब्द सुनने में जितना भी आपको अपने हिसाब से अच्छा लगे, बुरा लगे, लेकिन उसके पीछे की मार्मिकता को अगर आप समझने की महसूस करिएगा तो हजारों लाखों माओं का और पिताओं का जो दर्द है, वो वेदना इस शब्द के अंदर समाया हुआ है। और हमें खुशी उस दिन होगी जिस दिन ये ओल्ड एज होम का जो दरवाज़ा है लग जाएगा उस पर ताला, क्योंकि मकसद यही होना चाहिए हर शिक्षा का कि वह सबसे पहले जो अपना प्रथम गुरु होता है माता पिता, अगर उसके लाठी का सहारा नहीं बन सके तो हमको नहीं लगता है कि हमारे जीवन में शिक्षा का कोई महत्व।
स्कूल का नाम संस्कार रखने के पीछे का जो मेन मकसद है, मेन मोटो है, थोड़ा सा आप अपने व्यूअर्स को बता सकते हैं, थोड़ा बताएंगे।
जी जी, बहुत अच्छा सवाल है आपका। और मैंने कहा कि जब मैं पढ़ाई के दौरान अपने राज्य से बाहर दूसरे राज्य चेन्नई की ओर गया था, तो उस दौरान मैंने जो स्टडी किया और जो देखा उससे मुझे लगा कि कहीं ना कहीं हमारी शिक्षा व्यवस्था में बहुत सारी त्रुटियां हैं। हम किताबी ज्ञान बांट रहे हैं और बच्चों में व्यवहारिक ज्ञान का कमी दिखने लगा है। सिर्फ डिग्री की होड़ लग रही है, नौकरी की दौड़ लग रही है और मानवीयता जो है, जो संवेदनाएं हैं, वो कहीं ना कहीं दूसरे तरफ सिसक रही है। तो उन संवेदनाओं को कैसे एक जगह ला करके उसके साथ किताबों को जोड़ा जाए, उसके साथ अक्षरों को जोड़ा जाए, इस प्रयास के लिए हम लोगों ने जब पहल किया तो हमने इस स्कूल की शुरुआत में ही यह सोचा था कि हम कुछ ऐसा स्कूल का नाम देंगे जिससे हम एक अपनी जो भावना है उसको रख सकें लोगों के मानस पटल पर, और उसी उद्देश्य से हमने संस्कार विद्यालय के नाम को नामकरण किया।
जैसा कि 21वीं सदी में जहाँ तक लोग कह रहे हैं कि हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता को लोग अपने व्यवहार में ला करके, जो वेस्टर्न कल्चर को है वो अपने व्यवहार में लाकर कहीं ना कहीं संस्कार व्यवहार को लोग विलुप्त होती जा रही है, वहाँ आपने जिंदा करने का एक पहल किया है। ये बहुत ही अच्छा और एक अच्छा प्रयास किया कहा जा सकता है। और इसी के दौरान, इसी बीच, इसी के क्रम में मातृ पितृ पूजन दिवस 14 फरवरी, जो हर एक जगह वैलेंटाइन डे के रूप की रूपरेखा के बारे में सर थोड़ा सा बता दें।
कार्यक्रम में लोग मनाते। जी जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि निश्चित तौर पर मैं इस कड़ी का एक छोटा सा हिस्सा हूं, क्योंकि संस्कृति को लेकर के मैं ये कभी नहीं कह सकता हूं कि हमारे पास बहुत सारा ज्ञान है, बहुत सारा नॉलेज है, पर हाँ, एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं और ऐसे प्रयास आपको अनगिनत देखने को मिल सकते हैं। बहुत सारे जगहों पर ऐसा प्रयास जारी है और मुझे खुशी होती है जहाँ जहाँ भी ऐसा देखता हूँ। रही बात उस दिन के कार्यक्रम की गतिविधियों का, तो उस दिन सर्वप्रथम जैसे सामान्य दिनचर्या में बच्चे विद्यालय आते हैं, विद्यालय आएंगे और उसमें नया बात सिर्फ यही होगा कि बच्चों के साथ अभिभावक भी उस दिन विद्यालय आएंगे और बच्चे अपने अभिभावक का पूजन करेंगे हमारी पारंपरिक गतिविधि जैसे होती है उसके अनुसार से, और पूजन करके उनका आशीर्वाद लेंगे और एक संकल्प लेंगे कि सिर्फ 14 फरवरी के दिन ही नहीं बल्कि सालों भर हम अपने अभिभावक के साथ इसी इमोशन के साथ अटैच रहेंगे और उनका मार्गदर्शन प्राप्त करेंगे, उनके साथ एक लगाव को बनाए रखेंगे, उनका सम्मान करेंगे। ये भावना को जागृत करने के उद्देश्य से उस दिन हम लोग करेंगे। बच्चे उस दिन 10 बजे विद्यालय आएंगे अपने अभिभावक के साथ और ग्रुप वाइज हम लोग पेरेंट्स को सिटिंग अरेंजमेंट करते हैं पेरेंट्स के लिए, और उसके बाद उनका पूजन की गतिविधि चलती है, मंत्रोच्चारण के साथ होता है, जो हमारा वैदिक मंत्रोच्चारण है उसके साथ होता है। और बस हम लोग सिर्फ ये सिंबॉलिक है और उसी के माध्यम से सिर्फ हम लोग प्रयास करते हैं कि एक जो इमोशन है वह जुड़ सके बच्चों का अपने पेरेंट्स के साथ, वह कंटिन्यू कर सके।
सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन भी होगा।
कार्यक्रम होता है उसमें मातृ पितृ पूजन दिवस के साथ साथ इस तरह की गतिविधियों से जुड़ा जो कुछ नाट्य मंचन है और कुछ जो नृत्य है उस पर बच्चे अपनी प्रस्तुति भी देते हैं और बहुत लंबा नहीं चलता है। बीच बीच में चूँकि कहीं बोरिंग ना हो जाए, लोग ऑकवर्ड ना फील करें, इसलिए बीच बीच में कुछ थोड़े बहुत 4-5 सांस्कृतिक कार्यक्रम होता है और एक सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ, फिर बीच में पूजन का कार्यक्रम होता है, फिर एक सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ, फिर पूजन का कार्यक्रम होता है। इस तरह से 2-2.5 घंटे का कर्म है और उस कर्म में लेकिन मुख्य मकसद हमारा है मातृ पितृ का पूजन करवाना और उसके माध्यम से बच्चों में एक अच्छा संदेश से आपके व्यूअर्स को जो हमारे विद्यालय के आसपास रहते हैं उनसे भी आग्रह करेंगे कि आप भी उस दिन के कार्यक्रम में आएँ। आप सभी सादर आमंत्रित हैं, खास करके आप एक चैनल के हेड के रूप में और हमारे मित्र के रूप में भी सादर आमंत्रित हैं। और सभी लोग जो वे अभिभावक जो कहीं न कहीं इस अभियान के साथ अपने आप को जोड़ करके देखते हैं, आप सभी इस कार्यक्रम में सादर आमंत्रित हैं। यही हमारे विद्यालय परिवार की ओर से आप लोगों के लिए एक आमंत्रण के साथ आग्रह होगा।
फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय झारखंड।